खबर आज़मगढ़ जिले से है, जहां एक घर में बुरी तरह से आग लग गई और गृहस्थी का सारा सामान जलकर राख हो गया। जीयनपुर कोतवाली क्षेत्र के चंगईपुर गांव में मंगलवार की सुबह दस बजकर तीस मिनट पर अज्ञात कारणों से एक व्यक्ति के घर में आग लग गई। आग की घटना से गृहस्थी के साथ ही लगभग पचास हजार रुपए भी जलकर राख हो गए। ग्रामीणों और पुलिस की मदद से डेढ़ घंटे बाद किसी तरह से आग पर काबू पाया गया। चंगईपुर गांव निवासी शारदा देवी और मगन का रिहायशी करकट का मकान है। मंगलवार की सुबह मकानों में आग लग गई। आसपास क्रिकेट खेल रहे बच्चों की नजर दोनों मकानों से उठ रहे धुएं पर पड़ी तो उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। इसके बाद पूरा गांव एकजुट होकर आग बुझाने में जुट गया। सूचना पर कोतवाली पुलिस भी पहुंच गई। हल्का लेखपाल रामेश्वर भी सूचना पर पहुंचे और नुकसान का आकलन कर अपनी रिपोर्ट तहसील प्रशासन को सौंप दिया है।
C I B India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।